Class 12 या cuet, किसके लिए हमें पहले प्रिपेयर करना है, cuet के लिए या Class 12 बोर्ड एग्जाम के लिए? या फिर हम क्या ऐसा कर सकते हैं कि दोनों एग्जाम की तैयारी हम एक साथ कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन कैसे? इन्हीं सब क्वेश्चन के आंसर जो है आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सो, सभी का स्वागत है humanities adda247 चैनल पर। मेरा नाम है अनीता शर्मा और आज आपको मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाली हूं कि Class 12 के साथ आप cuet 2025 की Preparation कैसे कर सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा क्योंकि ये एक ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो है जिसको कि हर 12th का बच्चा देखना चाहेगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं कि हम Class 12 के साथ साथ हम cuet एग्जाम की तैयारी कैसे कर सकते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले कुछ कॉमन क्वेश्चन है जो आपके दिमाग में चल रहे होंगे, मुझे बताना कि आपका इनमें से कौन सा क्वेश्चन है। तो बहुत सारे बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन चल रहा है कि हमें सिर्फ बोर्ड एग्जाम के लिए Preparation करनी चाहिए या फिर हमें cuet के लिए करनी चाहिए, या how to prepare for both board exam plus cuet, दोनों की तैयारी एक साथ करनी चाहिए, या फिर इस board exam plus cuet are the same, क्या वो दोनों सेम है, या फिर टाइम नीडेड फॉर बोथ, कि हमें कितना टाइम किस एग्जाम के लिए निकालना है, किस एग्जाम को देना है। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन है, ये तो कुछ एग्जाम्पल हैं, बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो सभी बच्चों के दिमाग में चल रहे होंगे। ठीक है, तो इन्हीं सभी पर डिस्कशन करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं इनके डिफरेंसेस की, है ना। तो Class 12 प्लस आपका जो cuet एग्जाम है, दोनों के अंदर आपका डिफरेंस क्या होते हैं। तो दोनों एग्जाम के अंदर तो सबसे पहले बात करते हैं हम आंसर राइटिंग की, है ना। तो आंसर राइटिंग पे बात करेंगे तो आंसर राइटिंग में अगर मैं बोर्ड एग्जाम की बात करूं तो बोर्ड एग्जाम में आपके ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव दोनों आते हैं। ठीक है, ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव दोनों आते हैं। ठीक है, ऑब्जेक्टिव हो गया प्लस आपका सब्जेक्टिव, ये तो हो गया आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। ठीक है, तो ऑब्जेक्टिव में क्या करोगे, वन मार्क के क्वेश्चन आते हैं, तो इस बार आपके कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस जो है वो उनको इंक्रीज कर दिया गया, फिफ्टी परसेंट कर दिया गया है। तो आपको Preparation जो है वो ज्यादा करनी पड़ेगी, हर हर टॉपिक को बहुत अच्छे से क्लियर करके जाना होगा। साथ में आपका सब्जेक्टिव भी आता है, तो अगर आपने किसी पॉइंट को पकड़ लिया, अच्छे से समझ लिया, तो आप अपने आंसर को फ्रेम कर सकते हैं। तो आपका बोर्ड एग्जाम तो ईजिली जो है वो पास कर लोगे, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन जो आपका cuet का एग्जाम होता है वो उसमें टोटली जो है वो एमसीक्यूज क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, टोटली एमसीक्यूज आते हैं, तो आपको इस तरीके से में Preparation करनी है। तो आंसर राइटिंग में दोनों में क्लियर हो गया कि दोनों में कैसे क्या क्या डिफरेंस है। इसमें सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों आते हैं और इसमें सिर्फ cuet के अंदर सिर्फ आपका आता है क्या, objective question, that is MCQ. अब आता है हमारे पास सिलेबस। तो आपका जो Class 12 में सिलेबस है और जो cuet का सिलेबस है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। डिफरेंस क्या है कि आपके एनसीईआरटी से कुछ चैप्टर को बोर्ड एग्जाम से डिलीट कर दिया गया, अब वो आपके बोर्ड एग्जाम में नहीं आएंगे, लेकिन वो सारे के सारे चैप्टर डिलीटेड पोर्शन भी और जो आपके Class 12 एनसीईआरटी में है वो भी सबको मिलाकर के cuet में जो है उससे क्वेश्चन फ्रेम किए जाते हैं। तो आपको पूरा का पूरा इसमें आपका डिलीटेड चैप्टर जो आपको नहीं करने हैं बोर्ड एग्जाम में, लेकिन उसमें उसका कंप्लीट जो आपकी एनसीईआरटी बुक है, कंप्लीट एनसीईआरटी फॉर cuet, तो आपको cuet के लिए एनसीईआरटी, cuet के लिए आपको पूरी तरीके से आपको एनसीईआरटी कंप्लीट करनी होगी। लेकिन Class 12 में कुछ चैप्टर डिलीटेड होंगे, वो आपके सब्जेक्ट वाइज आपको पता होगा कि कौन से चैप्टर डिलीटेड है।
अब हम बात करते हैं कवरेज ऑफ द सिलेबस, कि हमें अपना हर सब्जेक्ट का सिलेबस जो है वो ऑन टाइम कवर करना है ताकि हमें ज्यादा ज्यादा रिवीजन का टाइम मिल जाए, क्योंकि जितनी अच्छी रिवीजन होगी उतने ही ज्यादा आपके चांसेस होंगे अच्छा स्कोर करने की। तो हमें क्या करना है, जो टाइम लिमिट है, यानी कि अब ये टाइम है, बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि अभी तो एग्जाम बहुत दूर है, लेकिन बच्चा अगर मैं दिसंबर की बात करूं तो दिसंबर में आपके प्री बोर्ड स्टार्ट हो जाते हैं, फिर आपके प्रैक्टिकल स्टार्ट हो जाएंगे, फिर आपके जो फैब में है वो आपके एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे, फाइनल एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। तो यही टाइम है जब आप अपने सिलेबस को कंप्लीट कर सकते हो, क्योंकि बाद वाला जो टाइम रहेगा वो हम अच्छे खासे से उसको क्या कर सकते हैं, रिवीजन के लिए हम उसको यूज कर सकते हैं। तो बाद का जो टाइम होगा वो सिर्फ और सिर्फ रिवीजन के लिए होगा। अभी आपको क्या करना है, अपना सिलेबस कवर करना है, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा। रिक्वायरमेंट फॉर द प्रैक्टिस, अब यहां पर प्रैक्टिस की क्या क्या रिक्वायरमेंट्स होती है, ठीक है। तो आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दोनों की प्रैक्टिस करनी है। तो इसके लिए क्या करोगे, इसके लिए आप डेली अभी से हैबिट बना लो कि सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को लिखने के लिए आपकी जो राइटिंग स्पीड होगी वो अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि वहां पर कोई क्वेश्चन आपसे मान लीजिए टाइम थोड़ा रह गया और आपका क्वेश्चन रह गया है, तो अगर आप उसको जल्दी जल्दी लिखोगे राइटिंग खराब होगी। तो अभी से अपनी हैबिट डाल दीजिए कि आप थोड़ा थोड़ा कुछ ना कुछ आपका जो भी क्वेश्चन होता है तो उसको आप राइटिंग के फॉर्म में लिख ले, मतलब आप उसको लिखने की कोशिश कीजिए। इससे क्या होगा कि आपको आंसर फ्रेम करना भी आ जाएगा, साथ साथ में आपकी राइटिंग स्पीड भी बढ़ेगी, साथ में आपकी राइटिंग भी अच्छी हो जाएगी। क्लियर है? नेक्स्ट करते हैं लेवल ऑफ द क्वेश्चन. अब क्वेश्चन का लेवल कैसे होता है, जैसे कि अगर मैं बात करूं आपके बोर्ड एग्जाम की तो वन मार्कर, थ्री मार्कर, आपके फाइव मार्कर, आपके एट मार्कर क्वेश्चंस होते हैं ना। ऐसे आपके CUET के अंदर हर क्वेश्चन कैरी करता है आपका वन मार्क्स। तो ये सारी डिटेल मैं बताने वाली हूं आपको आगे के उसमें, ठीक है। अब यहाँ पर आपके ये सारे के सारे क्या हैं, ये आर्ट्स के डोमेन सब्जेक्ट है, इसके अलावा और भी हो सकते हैं, मैंने कुछ एग्जांपल्स दिए हैं ये, ठीक है। History, geography, political science, economics, psychology, sociology, physical education, home science, music और मल्टीमीडिया, मास कम्युनिकेशन एटसेट्रा, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं हम क्या, नेक्स्ट करते हैं कि बोर्ड एग्जाम का हम अब क्या जानते हैं, क्वेश्चन पेपर का पैटर्न जानते हैं। जैसे कि आपको पता है कि बोर्ड एग्जाम में 80 मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। 80 मार्क्स का आपका पूरा का पूरा टोटल पेपर होता है ये। 80 मार्क्स हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स ये सारा 80 का होता है, लेकिन अगर मैं ज्योग्राफी की बात करूं तो वो 70 होता है। 70 आपका थ्योरी एग्जाम हो गया और 30 आपका क्या हो जाएगा, प्रैक्टिकल एग्जाम होता है। तो ये आपको जो है इसमें आपके सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों क्वेश्चंस दिए होते हैं। तीन घंटे का टाइम दिया होता है, थ्री आवर्स का, और इसमें इस तरीके के आपके one marker, three marker, five marker, eight marker के क्वेश्चंस दिए जाते हैं। इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है और टोटल मार्क्स जो है वो 80 होते हैं, प्लस आपके 20 प्रैक्टिकल्स के होंगे, तो टोटल दोनों को मिलाकर के आपका रिजल्ट बनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे, अब यहाँ पर हम CUET के एग्जाम पैटर्न की बात करते हैं कि CUET का एग्जाम पैटर्न कैसे आता है, क्वेश्चन पेपर कैसे आता है। तो यहाँ पर 40, 50 क्वेश्चन जो है टोटल दिए जाएंगे, उसमें से आपको 40 अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। देन उसके बाद हर क्वेश्चन कैरी करेगा आपका 5 मार्क्स। देन उसके बाद इसमें नेगेटिव मार्किंग है, गलती से भी तुक्का भी लगाया, गलत कर दिया तो आपका माइनस वन हो जाएगा। इसलिए हर क्वेश्चन को ध्यान से सोच समझकर पढ़ करके तब उसका आंसर लगाना है। नेक्स्ट कहते हैं टोटल जो है इसमें होते हैं आपके 200 मार्क्स होते हैं और इसमें 45 मिनट्स के अंदर आपको 40 क्वेश्चन सोल्व करने हैं। कहने का मतलब ये कि हमें स्पीड और एक्यूरेसी दोनों पर ध्यान देना है, क्योंकि अगर हमारी स्पीड कम हुई क्वेश्चन छूट जाएंगे, मार्क्स कम आएंगे। अगर हमारी एक्यूरेसी कम हुई तो फिर हम यहाँ पर चले जाएंगे। सांप सीढ़ी वाला आपने खेल देखा है ना, तो क्या करते हैं वहां पर 99 पे पहुंचते हैं तो सीधा हम किस पर आ जाते हैं, 1 पर आ जाते हैं, 10 पर आ जाते हैं, जो भी कुछ होता है ना।
तो अगर आपने गलत किया तो यहाँ पर पेनल्टी लगेगी, और अगर आपने स्पीड नहीं बढ़ाई अपनी या एक्यूरेसी नहीं, एक्यूरेसी नहीं बढ़ाई तो इधर, और स्पीड नहीं बढ़ाई तो आपके क्वेश्चन छूट जाएंगे। इसलिए आपको स्पीड और एक्यूरेसी दोनों पर ही ध्यान देना होगा। नेक्स्ट करते हैं अदर सब्जेक्ट। अब मैं CUET के अदर सब्जेक्ट की बात करती हूँ, CUET के अदर सब्जेक्ट की बात करती हूँ, ठीक है। वो तो था सर आपका डोमेन्स का। अब यहाँ पर हम बात करेंगे लैंग्वेज की। लैंग्वेज में आप इंग्लिश और हिंदी में से कोई भी आप ले सकते हैं। जनरल टेस्ट होता है, जनरल टेस्ट में आपके जनरल नॉलेज हो गई, करंट अफेयर्स हो गए, फिर आपका रीजनिंग हो गया, क्वांट क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड हो गया, ये सारे के सारे जीटी का पार्ट है, तो आपको इसको भी प्रिपेयर करना है। 50 questions to be attempt out of the 60। अब यहां पर आपको क्या करना है, यहां पर अगर मैं बात करूं किसकी, यहां पर अगर मैं बात करूं किसकी, लैंग्वेज की बात करूं या फिर मैं बात करूं किसकी, जीटी की बात करूं, तो उसमें क्या हो जाएगा, लैंग्वेज में अलग आपको दिया जाता है और इसमें आपको अलग दिया जाता है। तो लैंग्वेज में आपको 50 क्वेश्चंस जो हैं उसमें से 40 क्वेश्चंस करने होंगे, ठीक है। उसमें बड़े-बड़े पैराग्राफ्स भी आते हैं, इसलिए आपको स्पीड और रीडिंग जो है वो अभी से बना लेनी है, ठीक है। और इसमें जो है 60 क्वेश्चंस दिए जाते हैं, 50 अटेम्प्ट करने होते हैं और आपको 60 मिनट्स का टाइम दिया जाता है। इसमें जो आपका एग्जाम होगा वो हाइब्रिड मोड पर होता है। अगर मैं 2022-23 की बात करूं तो उस टाइम आपका सीबीटी बेस्ड हुआ था, कंप्यूटर बेस्ड यानी कि ऑनलाइन हुआ था, लेकिन अभी से 2024 से इसको जो है वो चेंज कर दिया गया है। तो दोनों ही तरीके से ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से कंडक्ट करवाया जाता है। एनटीए इसको कंडक्ट कराती है और पूरा का पूरा इसमें एमसीक्यूज आते हैं। टाइम अलॉटेड सिक्सटी, सिक्सटी मिनट, तो आपको जनरल टेस्ट के लिए 60 मिनट्स दी जाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं strategy for prepare the domain subject. अब हम बात करते हैं डोमेन सब्जेक्ट को कैसे आपको प्रिपेयर करना है, है ना। तो कैसे प्रिपेयर करना है, एनसीईआरटी आपको कंप्लीट करनी है, एनसीईआरटी से बाहर कुछ नहीं, कोई क्वेश्चन आना, कोई क्वेश्चन नहीं आना, इसलिए आपको कंप्लीटली एनसीईआरटी पर ही फोकस करना है। इसके अलावा किसी और अदर बुक पर आप पर फोकस नहीं करना है, ठीक है। तो एनसीईआरटी को कंप्लीट करना है। अंडरस्टैंड द सिलेबस फर्स्ट, तो सबसे पहले आपका क्या काम होना चाहिए, सिलेबस। CUET का क्या सिलेबस है, उसका क्या सिलेबस है, आपके बोर्ड एग्जाम का क्या सिलेबस है। मैं फिर से बता रही हूँ, CUET के अंदर आपकी पूरी एंटायर एनसीईआरटी बुक आएगी, वो भी Class 12 की, ठीक है। चाहे वो Class 12 की आपकी हिस्ट्री हो या फिर पॉलिटिकल साइंस हो, तो पूरी की पूरी आपको बुक प्रिपेयर करनी है, ठीक है। उसके अलावा अगर मैं बोर्ड एग्जाम की बात करूं तो कुछ चैप्टर आपके डिलीटेड होंगे, वो आपको बोर्ड एग्जाम के लिए प्रिपेयर नहीं करने हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है, और ये आपको CUET की साइट पर आपको exam dot N T A dot N C dot in पर मिल जाएगा आपको पूरा का पूरा CUET का सिलेबस, वहां पर जाकर आप चेक कर सकते हैं। कवर ऑल द सिलेबस, वैसे मैंने आप इसकी जो है CUET के सिलेबस की मैंने वीडियो बना दी है, CUET Adda247 channel पर जाकर देखिएगा। नेक्स्ट करते हैं कि प्रैक्टिस एमसीक्यूज। अब हमें क्या करना है, cover all the syllabus in depth, क्योंकि बच्चा इन डेप्थ में करोगे ना, इन डेप्थ में अगर आप समझ के जाओगे तभी जाकर आप CUET प्लस बोर्ड एग्जाम दोनों को प्रिपेयर कर सकते हो, क्योंकि डेप्थ में ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके। अगर मैं बोर्ड एग्जाम की बात करूं तो कॉम्पिटेंसी बेस्ड इस बार जो है वो 40 से इंक्रीज करके 50% कर दिए गए हैं। तो आपकी अंडरस्टैंडिंग को चेक करके कि बच्चा किस तरीके से किस अप्रोच के साथ क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा है, तो वो चेक किया जाएगा। यही अप्रोच आपकी CUET में भी आपकी लागू होगी। तो आपको क्या करना है, डेप्थ में आपको स्टडी करना है, ठीक है। प्रैक्टिस एमसीक्यू, ज्यादा से ज्यादा एमसीक्यूज की प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आप आधी बैटल तो यहीं पर जीत जाओगे बोर्ड एग्जाम की भी, जब आपने ज्यादा ज्यादा एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करी, क्योंकि एमसीक्यूज आपके इसमें भी आने फिफ्टी परसेंट और उसमें तो पूरे के पूरे एमसीक्यूज आने हैं, तो एमसीक्यूज पर ज्यादा फोकस करना है, ठीक है। नेक्स्ट करना है बी अपडेटेड अबाउट द, तो ये आपको बिल्कुल इसमें जो है अवेयर रहना है कि जो भी अपडेट होती रहती हैं, सीबीएसई की मेन वेबसाइट चेक करते रहिएगा और आपकी CUET की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसको भी आपको चेक करते रहना है कि कभी भी कोई भी चेंजेस करते हैं, कोई भी नोटिफिकेशन आती है, ताकि वो चीजें आपको पता चलती रहे। एग्जाम से पहले आपको सारे डाउट्स, सारी जो भी उसमें नोटिफिकेशन आती रहती है उसके बारे में पता चल जाए। नेक्स्ट आता है हमारे पास स्टार्ट नाउ। स्टार्ट कब से करें? अभी से स्टार्ट कर दो, क्योंकि अभी नहीं तो कभी नहीं। अभी से आपने स्टार्ट नहीं किया बहुत डिले हो जाएगा और फिर बाद में कहीं ना कहीं वो जब थोड़ा टाइम रहेगा तो उसमें आप चीजों को ऊपर ऊपर से पढ़ोगे, इन डेप्थ में पढ़ने की फिर आपके पास टाइम नहीं होगा और ना ही फिर आपका रिवीजन का इतना अच्छा खासा टाइम मिलेगा। तो अभी ये टाइम है, इसको वेस्ट मत कीजिए, अभी नहीं तो कभी नहीं, इसलिए यहां पर लिखा गया। नेक्स्ट होता है स्ट्रेटेजी फॉर, यहां पर अब मैं बात करती हूँ कि इसकी जीटी और लैंग्वेज के लिए आपको कैसे प्रिपेयर करना है। जीटी लैंग्वेज के लिए जनरल नॉलेज आपको quantitative aptitude, reasoning, start preparing with basics. तो आपको ये सारी चीजें जो है बेसिक से स्टार्ट करनी है। अगर मैं मैथ्स की, जिसमें मैथ जो है वो क्वांट में आती है, तो क्वांट का जो पार्ट होता है वो रिलेट करता है मैथ से, तो उसके बेसिक्स फंडामेंटल्स आपको यहाँ पर प्रैक्टिस करनी होगी। उसके बाद रीजनिंग है, उसके बाद जनरल नॉलेज है। डेली आपको क्या पढ़ना है, डेली आपको न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ने हैं, तो न्यूज़पेपर से क्या करते हो, न्यूज़पेपर से आपकी डेली एक हैबिट बन जाएगी और यही न्यूज़पेपर से जो भी आप हेडिंग वगैरह पढ़ोगे यही क्वेश्चन जो है वो आपके CUET में पूछे जाते हैं। So current affairs, read the newspaper, internet, या फिर आप इंटरनेट से भी देख सकते हो कि दुनिया में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, तो ये सारी चीजें आप कर सकते हो। अगर अब रही बात बोर्ड एग्जाम की, तो बोर्ड एग्जाम में आपका हर जो है वो सब्जेक्ट स्कूल में भी करवाया जा रहा होगा, अगर आपने कहीं से कोचिंग ले रखी है तो वहां पर भी करवाया जा रहा होगा, और कहीं पर आप जो सेल्फ स्टडी करते हो या फिर आप ऑनलाइन पढ़ते हो किसी टीचर से, है ना, तो आप उससे भी प्रिपेयर कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको सारे ऑनलाइन जो है वो वन शॉट देखने हैं, चाहे हिस्ट्री है, पॉलिटी है, ज्योग्राफी है, व्हाटएवर आपका जो भी सब्जेक्ट है ना, तो सारे आपको इसी चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। अगर आपको पढ़ना है, वाकई में सीरियसली पढ़ना चाहते हो, तो हर चैप्टर को पढ़ने से पहले आपको क्या करना है, उस चैप्टर का वन शॉट देखना है। उस चैप्टर का क्या करना है, उस चैप्टर का आपको वन शॉट देखना है, और वन शॉट भी ऐसे जो डिटेल में कराया गया हो, है ना, उस चैप्टर को डिटेल में आपको समझना है, तब जाकर आप अपने चैप्टर को पढ़ेंगे एनसीईआरटी से, और जब पढ़ने के दौरान आप उसके नोट्स बनाते रहिए। बच्चा ये दी बेस्ट स्ट्रेटेजी है, इसको अगर आपने साइड कर दिया ना तो इसका मतलब ये कहीं ना कहीं आपकी कोई कमी रह जाएगी आपके Preparation में, और कहीं ना कहीं इसका इफेक्ट जो है आपको आपके रिजल्ट में दिखेगा, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं सिक्स आवर्स इन स्कूल। तो आप स्कूल में पढ़ते हो, स्कूल में कुछ बच्चे टाइम पास करने जाते हैं, कुछ बच्चे पढ़ने भी जाते हैं, तो बच्चे आपको टाइम पास नहीं करना, अपना टाइम वेस्ट नहीं करना। अगर आप छह घंटे स्कूल में दे रहे हो ना, तो बस टीचर के लेक्चर पर ध्यान दो कि टीचर क्या समझा रही है। देन उसके बाद अगर आप अंडरलाइन कर रहे हो, अगर टीचर ने कहा कि आपको इसको अंडरलाइन करना है, अंडरलाइन करते जाइए। अगर आप नोट्स बना रहे हो टीचर के साथ साथ में नोट्स बनाते रहिए, है ना। तो ये करना है at least one hour to the GT. तो अगर आप मान लीजिए अगर आप स्कूल में नहीं पढ़ रहे हो या फिर ट्यूशन में पढ़ रहे हो या फिर ऑनलाइन पढ़ रहे हो, तो साथ साथ में आप नोट्स बनाते रहिए। वन वन आवर तो आपको क्या करना है, आपको CUET के लिए वन आवर जीटी को देना है, जीटी लैंग्वेज को देना है, और टू आवर एटलीस्ट अपने डोमेन डोमेन सब्जेक्ट्स को देना है, क्योंकि डोमेन सब्जेक्ट ही आपका स्कोर जो है वो uh, अच्छा करवाएंगे। फिर वॉच वीडियो फ्रॉम adda247। मैंने क्या कहा कि अगर किसी भी चैप्टर को समझना है तो पढ़ने से पहले आप उसका वन शॉट जरूर देखिए। इससे क्या होगा, आपको एक तो उस चैप्टर के अंदर इंटरेस्ट आ जाएगा, एक उस चैप्टर में पूछा क्या गया, बताया क्या गया है, ये सारी एक्सप्लेनेशन आपको वन शॉट से मिल जाती है। तो आपको सारे वन शॉट्स कहां मिलेंगे, humanities adda247 चैनल पर मिलेंगे, ठीक है। कहां पर मिलेंगे, humanities adda247 चैनल पर। तो आप किसी भी सब्जेक्ट के यहां पर वन शॉट्स देख सकते हैं। नेक्स्ट करता है कि अभी क्या करना चाहिए, ये कॉमन क्वेश्चन है कि मैम अभी क्या करना चाहिए, आपने इतनी सारी बातें बता दी। तो सेट योर टारगेट, अपना टारगेट सेट करो। क्या टारगेट है आपका, बोर्ड एग्जाम में मुझे स्कोर करना है 90 प्लस। तो 90 प्लस करने के लिए आपको 90 प्लस वाली तैयारी भी तो करनी होगी, Preparation भी तो करनी होगी। तो आपको क्या करना है, मैंने कहा ना कि आपको किस तरीके से पढ़ना है, वन शॉट देखिए, ठीक है, आपको सारे मिल जाएंगे। देन उसके बाद साथ साथ में अगर आप नोट्स बना रहे हो तो फटाफट फटाफट से नोट्स बना लीजिए, है ना। और इसके अलावा जब भी आप एनसीईआरटी को पढ़ते हो, ब्लू बॉक्सेस को जरूर जरूर से पढ़ना, क्योंकि वहां से भी क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो ये आपको क्या करना है, 90 प्लस आपको टारगेट करना है, तो उसके लिए आपको Preparation करनी है। Prepare your mind to do hard work, अपने माइंड को समझा दो, समझा दो कि अब गया वो टाइम कि जब आप मौज मस्ती में आपने निकाल दिया, या जो भी टाइम अभी आपका निकल गया निकल गया, लेकिन अभी हार्डवर्क करना शुरू कर दो। अभी आप जो है हर सब्जेक्ट के हर टॉपिक को अच्छे से रीड आउट करना स्टार्ट करो, अच्छे से समझना स्टार्ट करो। तो ये अपने अपने आप को भी समझा लीजिए, अपने दिमाग को भी समझा लीजिए, अपने दिल को भी समझा लीजिए कि भाई अब तो पढ़ना है। और पढ़ना देखो, हंसकर पढ़ोगे, रोकर पढ़ोगे, पढ़ना तो है, तो बेटर है कि उससे हंसकर पढ़ लो, तो वो चीजें ज्यादा अच्छी रहेगी, पॉजिटिव रहेगी। नेक्स्ट कहता है अंडरस्टैंड द सिलेबस। तो सिलेबस को जरूर अंडरस्टैंड करना है कि दोनों में दोनों में से कौन कौन सा सिलेबस क्या क्या आ रहा है, ठीक है। नाउ अब आप लोगों के लिए if there is no struggle, अगर आप स्ट्रगल नहीं करोगे ना, अगर आप स्ट्रगल नहीं करोगे तो आप आगे नहीं बढ़ सकते हो। आप अपनी प्रोग्रेस के लिए खुद ही आप बाधा क्रिएट कर रहे हो, है ना, खुद ही आप अबंडेंस क्रिएट कर रहे हो। तो आ, अगर आपको सक्सेस पानी है तो अभी से अपनी तैयारी में लग जाइए। और आपको दोनों एग्जाम की तैयारी जो है वो करवाई जा रही है कहां पर, एम्बिशन बैच के अंदर। एम्बिशन बैच साइंस के लिए, कॉमर्स के लिए, आर्ट्स के लिए, तीनों स्ट्रीम के लिए अपने नियर डियर जो भी आपके अदर स्ट्रीम से फ्रेंड हैं उनको भी बता दीजिएगा। इसमें एनरोल करने के लिए मैक्सिमम डिस्काउंट पाने के लिए कूपन कोड यूज करना है वाई फोर एट नाइन। तो इसमें आपको क्या करना है, Class 12 की जो है Preparation करवाई जा रही है, साथ में आपकी CUET की Preparation करवाई जा रही है, और ये महापैक है, है ना। इस महापैक को लेने का सबसे बड़ा फायदा यह है कि साल भर में जितने भी बैचेस आप के लिए आएंगे वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे। तो मुझे लगता है कि महापैक अगर आपने एक बार परचेज कर लिया तो सारे बैचेस आपको फ्री मिलेंगे जब तक आपका CUET का एग्जाम नहीं हो जाता। तो इसमें भी आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सकता है वाई फोर एट नाइन। अब मैम इसमें कैसे एनरोल करना है, तो इसके लिए आपको कहाँ जाना है, गूगल बाबा के पास जाना है। देन यहाँ पर क्या टाइप करना है, adda247, ठीक है, ये जो है ऐप को डाउनलोड कर रखा है। देन उसके बाद क्या करना है, ऑल कोर्सेज पर जाना है। जैसे आप ऑल कोर्सेज पर जाओगे तो यहाँ पर क्या जाएगा, यहाँ पर यूजी पीजी एंट्रेंस एग्जाम पे क्लिक करना है। देन यहाँ पर क्या करना है, यूजी पर क्लिक करना है, आर्ट्स के हो, कॉमर्स के हो, साइंस के हो, ये रहा आपका, ठीक है। तो ये रहा आपका एम्बिशन बैच। अगर आप महापैक में एनरोल करना चाहते हैं तो महापैक में भी कर सकते हैं। तो मैं क्या करती हूँ, मैं एम्बिशन बैच को परचेज करके बताती हूँ आपको। यहाँ पर क्या करना है, बाय नाउ करना है। बाय नाउ के बाद क्या करना है, वाई फोर एट नाइन ये कूपन कोड लगाना है। ये सीक्रेट कूपन कोड है, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। तो जो कोर्स आपका इतने का पड़ रहा था अब वो आपका इतने का हो गया, मतलब 17% के डिस्काउंट में इतने का था ये, है ना, 11,000 का, तो अब ये डिस्काउंट करके इतना मिल गया है। इसमें आपको पीडीएफ डेली जो भी हम आपको लाइव क्लासेस देंगे, एक तो सबके सबसे पहली बात तो इसमें आपकी लाइव क्लासेस चलेंगी, डेली आपको जो भी टॉपिक करवाया जाता है उसकी डीपीपीज आपको दी जाती है, डेली क्वेश्चन प्रैक्टिस दिए जाते हैं, और जब पूरा चैप्टर खत्म हो जाता है उसके बाद एक टेस्ट आपका लिया जाता है, ठीक है। तो वो चैप्टर आपको अच्छे से क्लियर हो जाता है और वीडियो रिकॉर्डेड जो है वो आपके पास रहेंगी, तो आप कभी भी उसको दोबारा भी समझ सकते हैं। इसमें वाकई में आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, तो आज ही जाकर एनरोल करेंगे और मैक्सिमम डिस्काउंट पाने के लिए बस आपको ये कूपन कोड यूज़ करना है वाई फोर एट नाइन, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, तो आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी और वीडियो अच्छी लगी हो तो आपको क्या करना है, वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको शेयर करना है और मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना है कि और किस तरह की वीडियो आप आ, लेना चाहते हैं, तो उसी तरह की हम लेकर आएंगे, ठीक है। Bye bye and all the very best for your preparation.